सो हेलो हाय नमस्कार सत श्री अकाल। तो कैसे हैं आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। सो, आज मैं आपको पढ़ाऊंगी क्लास 9 का एक और इम्पॉर्टेंट चैप्टर जिसका नाम है physical features of india. So अपना इंडिया एक डिफरेंट लैंड फॉर्म वाला कंट्री है। कैसे? वो ऐसे कि अपने इंडिया में आपको प्लेन लैंड्स भी मिलेंगे, वैलीज भी मिलेंगी, हिली एरियाज, प्लेटूस, नदियाँ, झरने, पहाड़, आइलैंड्स, डेजर्ट्स, ये सब कुछ आपको इंडिया में ही देखने को मिल जाएगा। तो हुआ ना इंडिया एक डिफरेंट लैंड फॉर्म वाला कंट्री। तो ये जो चैप्टर है physical features of india, इसमें हम इन्हीं में से कुछ फीचर्स के बारे में पढ़ेंगे, जैसे कि the Himalayan mountains, the northern plains, the peninsular plateau, the Indian desert, the coastal plains and the islands. तो चलिए इन सब के बारे में डिटेल में पढ़ते हैं। सो विदाउट एनी फर्दर डिले चलिए शुरू करते हैं। तो पहला फिजिकल फीचर है हमारा द हिमालयन माउंटेन्स। तो ये जो हिमालयास है ये यंग और स्ट्रक्चरली फोल्ड माउंटेन्स है। यंग क्योंकि दूसरे माउंटेन्स के कंपैरिजन में इनका फॉर्मेशन थोड़ा जल्दी हुआ था, और स्ट्रक्चरली फोल्ड क्योंकि टेक्टोनिक प्लेट्स के टकराने की वजह से इनका फॉर्मेशन हुआ था। तो ये जो हिमालयन माउंटेन्स है ये काफ़ी बड़े-बड़े होते हैं और इंडिया के अंदर ये काफ़ी लंबे इलाकों तक फैले हुए हैं। तो ये जो हिमालयन माउंटेन्स है इनकी लंबाई 2400 किलोमीटर है, यानी 2400 किलोमीटर की इनकी एक लंबी सी चेन है। कश्मीर की तरफ ये जो माउंटेन्स है ये ज़्यादा है, वहीं अरुणाचल प्रदेश की तरफ ये जो माउंटेन्स है वो कम होते जाते हैं। तो कश्मीर की तरफ इनका जो ब्रेथ है वो है 400 किलोमीटर, वहीं अरुणाचल प्रदेश की तरफ इनका जो ब्रेथ है वो है 150 किलोमीटर। इनके वेस्ट से एक रिवर निकलती है जिसका नाम है इंडस रिवर, वहीं इनके ईस्ट से भी एक रिवर निकलती है जिसका नाम है ब्रह्मपुत्रा रिवर या फिर Tsangpo river. So Himalayan mountains के तीन पैरेलल रेंजेस होते हैं। सबसे टॉप में जो होता है उसे कहते हैं हम हिमाद्री, उसके नीचे हिमाचल और सबसे नीचे जो होता है उसे कहते हैं शिवालिक। तो सबसे पहले हम बात करेंगे हिमाद्री रेंज के बारे में। तो इसे नॉर्दर्न मोस्ट या इनर हिमालयास भी कहा जाता है। इनर क्यों कहा जाता है? क्योंकि जब प्लेट्स टकराई थी ना तो सबसे पहले हिमाद्री रेंज ही बने थे। इस रेंज में हिमालयास की सबसे हाईएस्ट पीक्स होती हैं, यानी इस रेंज में जितने भी माउंटेन्स होते हैं वो काफ़ी ही बड़े-बड़े होते हैं। इनका एवरेज हाइट 6000 मीटर्स है एंड इसी की वजह से इन्हें ग्रेट हिमालयास या इनर हिमालयास या हिमाद्री कहा जाता है। ये पूरे साल बर्फ से ढके हुए होते हैं और ये असिमेट्रिकल होते हैं, ये सिमेट्री में नहीं होते हैं। अब इनका जो कोर है वो ग्रेनाइट से बना हुआ है। अब दूसरी जो रेंज है वो है हिमाचल, जो कि हिमाद्री के बाद आता है। इन्हें मिडिल हिमालयास भी कहा जाता है। इनकी हाइट 3700 मीटर से लेकर 4500 मीटर तक होती है। पीर पांजल जो है वो लॉन्गेस्ट रेंज है हिमाचल रेंज की। इसके अलावा धौलाधर रेंज, महाभारत रेंज, ये सब भी इसी माउंटेन रेंज में लाई करते हैं। एंड इसके अलावा जो फेमस वैलीज है, कंगरा वैली, कुल्लू वैली, वो सब भी इसी माउंटेन रेंज में आते हैं। अब तीसरी रेंज है शिवालिक, जो कि आउटर मोस्ट रेंज है। इसकी एवरेज हाइट 900 से 1100 मीटर के आसपास है।
ये एलुवियल सॉइल से बने हुए होते हैं। यहाँ पर लॉन्गिट्यूडनल वैलीज जिन्हें ड्यून्स भी कहा जाता है, जैसे कि देहरादून, कोतली दून्स, पतली दून्स, ये सभी आपको देखने को मिल जाएंगी। तो इस लॉन्गिट्यूडनल डिवीजन के अलावा हिमालयाज को वेस्ट ईस्ट रीजन के बेसिस पर भी डिवाइड किया जा सकता है और ये डिवीजन रिवर्स को लेकर किया जाता है। जैसे जो हिमालयास इंदस और सतलेज रिवर के बीच में पाए जाते हैं उन्हें पंजाब हिमालयास बोला जाता है। जो सतलेज और काली रिवर के बीच में पाए जाते हैं उन्हें कुमायूं हिमालयास बोला जाता है। जो काली और तीस्ता के बीच में पाए जाते हैं उन्हें नेपाल हिमालयास बोला जाता है और जो तीस्ता और दिहांग के बीच में पाए जाते हैं उन्हें असम हिमालयास बोला जाता है। तो कश्मीर से अरुणाचल प्रदेश तक जो हिमालयास है वो लगभग स्ट्रेट है, लेकिन यहीं से वो बेंड हो जाते हैं। तो यहाँ पर जो माउंटेन्स होते हैं उन्हें पूर्वांचल बोला जाता है और यहीं पर Patkai hills, Naga hills, Mizo hills present है। दूसरा फिजिकल फीचर है द नॉर्दर्न प्लेन। तो ये जो नॉर्दर्न प्लेन है ये तीन रिवर्स के कारण बना है, गंगा, ब्रह्मपुत्रा और इंदस। ये जो नॉर्दर्न प्लेन है ये एलुवियम सॉइल से बना है। यहाँ पर अच्छा खासा रेनफॉल होता है जिसकी वजह से अच्छा खासा क्रॉप्स यहाँ पर उगते हैं। इसकी लंबाई अप्रॉक्सीमेटली 2400 किलोमीटर है और इसकी चौड़ाई अप्रॉक्सीमेटली 240 से 320 किलोमीटर तक है। तो ये जो नॉर्दर्न प्लेन है इसे हम थ्री पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, पंजाब प्लेन्स, गंगा प्लेन्स और ब्रह्मपुत्रा प्लेन्स। तो ये जो पंजाब प्लेन है ये इंदस रिवर के निकलने के कारण बना है, वहीं जो गंगा प्लेन है वो गंगा रिवर के निकलने के कारण बना है और जो ब्रह्मपुत्रा प्लेन है वो ब्रह्मपुत्रा रिवर के निकलने के कारण बना है। सो नॉर्दर्न प्लेन्स को हम एक और तरीके से डिवाइड कर सकते हैं। जैसा कि आप लोग को पता है कि सबसे नीचे वाला जो माउंटेन रेंज होता है उसे हम कहते हैं शिवालिक। तो शिवालिक के नीचे आता है भाभर और उसके थोड़ा और नीचे आता है तेराई, फिर उसके नीचे आता है भंगर और सबसे लास्ट में जो आता है उसे हम कहते हैं खादर। तो अब जो भाभर वाला रीजन होता है वो 6 से लेकर 12 किलोमीटर तक चौड़ा होता है, यानी वाइड होता है और यहाँ पर आपको बहुत सारे स्टोन्स देखने को मिल जाएंगे जिन्हें हम कहते हैं पेबल्स। तो अब बात करते हैं तेराई रीजन की। तो ये काफ़ी ही ज़्यादा मार्शी रीजन होता है, यानी कि कीचड़ वाला इलाका होता है और यहाँ पर काफ़ी ही ज़्यादा घने घने जंगल पाए जाते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं भंगर रीजन के बारे में। तो ये जो रीजन होता है वो एलुवियम सॉइल से बना हुआ होता है। भंगर जो है वो नॉर्दर्न प्लेन का सबसे लार्जेस्ट रीजन होता है, यानी सबसे बड़ा इलाका होता है नॉर्दर्न प्लेन्स का। और यहाँ पर बहुत सारे छोटे-छोटे पत्थर पाए जाते हैं जिन्हें कंकड़ कहा जाता है। अब लास्ट है खादर रीजन। तो यहाँ पर आपको कोई भी किसी भी तरह का पत्थर देखने को नहीं मिलता है। जो खादर लैंड होता है वो बहुत ही ज़्यादा फर्टाइल होता है, यानी यहाँ की ज़मीन बहुत ही ज़्यादा फर्टाइल होती है। तो ये ज़मीन खेती बाड़ी करने के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छी होती है। सो नेक्स्ट फिजिकल फीचर है द पेनिनसुलर प्लेटू। तो अब आप लोग मुझे बताओ कि प्लेटू क्या होता है। प्लेटू एक ऐसी फ्लैट ज़मीन होती है जो नॉर्मल लैंड के कंपैरिजन में थोड़ी उठी हुई होती है। जैसा कि आप लोग इस पिक्चर में देख रहे हो, ये नॉर्मल लैंड है और ये ज़मीन थोड़ी उठी हुई है, इसे कहते हैं हम प्लेटू। अब पेनिनसुला का मतलब क्या होता है? एक ऐसी जगह जो तीन साइड से पानी से घिरी हुई हो और एक साइड पर ज़मीन हो, ज़मीन से कनेक्टेड हो, उसे कहते हैं पेनिनसुला।
सो, आपने देखा होगा कि अपना ये जो इंडिया है उसका ये वाला जो पोर्शन है ये ज़मीन से थोड़ा ऊपर की तरफ उठा हुआ है और इसके तीन साइड से पानी है और एक साइड से ज़मीन है, इसलिए हम इसे कहते हैं द पेनिनसुलर प्लेटू। अब ये जो पेनिनसुलर प्लेटू है इसके बीच से एक रिवर निकलती है जिसे कहते हैं नर्मदा रिवर। अब नर्मदा रिवर के नॉर्थ में जो प्लेटू है उसे बोलते हैं सेंट्रल हाईलैंड्स और जो नर्मदा रिवर की साउथ की तरफ है उसे बोलते हैं डेक्कन प्लेटू। मतलब पेनिनसुलर को टू पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। तो अब देखो नर्मदा रिवर विंध्या रेंज और सतपुड़ा रेंज के बीच से बहती है। अब ये वाली जो जगह है ये है अरावली हिल्स। तो अब बात करते हैं सेंट्रल हाईलैंड्स की, तो इसके अंदर दो रिवर्स फ्लो करती हैं, चंबल और बेटवा, और इन दोनों ही रिवर्स की डायरेक्शन एक ही है, यानी साउथ वेस्ट से लेकर नॉर्थ ईस्ट की तरफ। सेंट्रल हाईलैंड्स को दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। इनके वेस्ट पार्ट को मालवा प्लेटू कहते हैं और इनके ईस्ट पार्ट को छोटा नागपुर प्लेटू कहते हैं। तो अब बात करते हैं डेक्कन प्लेटू की। तो इस डेक्कन प्लेटू के वेस्टर्न एंड पर वेस्टर्न घाट है और ईस्टर्न एंड पर ईस्टर्न घाट है। वेस्टर्न घाट जो है वो ज़्यादा ऊंचा है ईस्टर्न घाट से। वेस्टर्न घाट की हाइट 900 से 1600 मीटर के करीब होती है और वहीं ईस्टर्न घाट की हाइट 600 मीटर के करीब होती है। तो अब क्योंकि वेस्टर्न घाट ऊंचा है ईस्टर्न घाट से, तो जो रिवर्स है वो ऊंचाई की वजह से वेस्टर्न घाट से ईस्टर्न घाट की तरफ बहती है, यानी फ्लो करती है, यानी वो बे ऑफ बंगाल में जाकर ड्रेन करती हैं। अब महेंद्रगिरी ईस्टर्न घाट का हाईएस्ट पीक है, वहीं वेस्टर्न घाट का हाईएस्ट पीक अनाईमुडी है। एक और बात कि डेक्कन प्लेटू में वॉल्केनिक ओरिजिन होने के कारण वहाँ इग्नियस रॉक्स है एंड ब्लैक सॉइल वहाँ पर बहुत सारे देखने को मिलते हैं। सो नेक्स्ट फिजिकल फीचर है हमारा द इंडियन डेजर्ट। तो अरावली हिल्स से वेस्ट की तरफ हमें देखने को मिलता है द ग्रेट इंडियन डेजर्ट, जिसे थार डेजर्ट भी कहा जाता है। तो ये काफ़ी ही बड़ा है और इंडिया के अंदर इसने काफ़ी जगह कवर कर रखी है। तो ये एरिड रीजन में पाए जाते हैं, यानी यहाँ पर बारिश बहुत ही कम होती है, अप्रॉक्स 150 mm बारिश होती है पर ईयर। तो अब क्योंकि ये डेजर्ट एरिया है इसलिए यहाँ पर आपको रेत के टीले यानी सैंड ड्यून्स देखने को मिल जाएंगे। इसके अलावा वहाँ पर आपको बहुत सारे बार्चन्स देखने को मिलेंगे जो कि क्रिसेंट शेप्ड ड्यून्स है, जो इंडो पाकिस्तान वाले बॉर्डर एरियाज में देखने को मिलेंगे। अगर आप जैसलमेर जाते हो तो आपको बहुत सारे बार्चन्स देखने को मिलेंगे। यहाँ पर एक ही बड़ी रिवर है जिसका नाम है Luni. So next physical feature है हमारा द कोस्टल प्लेन्स। तो ये जो कोस्टल प्लेन्स है ये अरेबियन सी से बे ऑफ बंगाल तक है। अब वेस्ट की तरफ जो कोस्ट है उन्हें वेस्टर्न कोस्ट कहा जाता है, वहीं ईस्ट की तरफ जो है उसे ईस्टर्न कोस्ट कहा जाता है। अब जो ईस्टर्न कोस्ट है वो ज़्यादा वाइड होता है वेस्टर्न कोस्ट से। क्यों? क्योंकि ज़्यादातर रिवर ईस्टर्न कोस्ट की तरफ ड्रेन होती हैं। अब वेस्टर्न कोस्ट को तीन पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है। जो पार्ट नॉर्थ की तरफ है उसे कोंकण कोस्ट कहा जाता है, जो मिडिल में है उसे कन्नड़ प्लेन कहा जाता है और जो साउथ की तरफ है उसे मलाबार कोस्ट कहा जाता है। ठीक उसी तरह से ईस्टर्न कोस्ट को भी दो पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है। नॉर्थ की तरफ जो है उसे नॉर्दर्न सरकार कहा जाता है और जो साउथ की तरफ है उसे कोरोमंडल कोस्ट कहा जाता है।
सो लास्ट फिजिकल फीचर है हमारा दी आइलैंड्स। तो इंडिया के दो मेजर आइलैंड्स है, पहला है लक्षद्वीप आइलैंड जो कि अरेबियन सी में लोकेटेड है और दूसरा है अंडमान एंड निकोबार आइलैंड जो कि बे ऑफ बंगाल में लोकेटेड है। सो अब बात करते हैं लक्षद्वीप आइलैंड्स की। तो 1973 से पहले इनका नाम था लैकाडीव, मिनिकॉय या अमीनडीवी आइलैंड्स, लेकिन 1973 के बाद इनका नाम चेंज करके लक्षद्वीप आइलैंड्स कर दिया गया। इनका टोटल जियोग्राफिकल एरिया 32 स्क्वायर किलोमीटर है और लक्षद्वीप आइलैंड का जो कैपिटल है वो है कावारत्ती। सो अब बात करते हैं अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स की। तो जो आइलैंड नॉर्थ की तरफ है उन्हें कहते हैं अंडमान आइलैंड्स, वहीं जो आइलैंड्स साउथ की तरफ है उन्हें कहते हैं निकोबार आइलैंड्स। तो अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स में काफ़ी घने जंगल पाए जाते हैं और यहाँ पर एक ऐसा आइलैंड भी है जहाँ पर एक एक्टिव वॉल्केनो है। तो ये जो फिजिकल फीचर्स है इंडिया के, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं हमारे लिए। जैसे कि प्लेटूज से हमें काफ़ी सारे मिनरल्स मिलते हैं और हिमालयन माउंटेन्स हमें प्रोटेक्ट करता है ड्राई और कोल्ड विंड से। वहीं नॉर्दर्न प्लेन्स पर काफ़ी अच्छी एग्रीकल्चर होती है। तो ये जो फिजिकल फीचर्स हैं इंडिया के, वो इंडिया को काफ़ी ज़्यादा ब्यूटीफुल बनाते हैं और इसके साथ साथ रिसोर्सेज भी प्रोवाइड करते हैं।